Hello everyone and welcome back once again in another session of Macroeconomics. देखिए, Macroeconomics में हम ये Circular Flow Model के कंसेप्ट को डिस्कस कर रहे हैं। हम 2 model, 3 model and 4 model circular flows को डिस्कस कर चुके हैं। मुझे उम्मीद है कि आपने वो सेशंस जरूर देख लिए होंगे। इस चैप्टर में हमारे पास एक और छोटा सा कंसेप्ट है जो कि फाइनल पॉइंट ऑफ व्यू से मैं कहूंगी फिर से कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है Leakages and injections. अब यहाँ पर जो Leakages हैं उसका मतलब कोई पानी की टैंकी की लीकेज से नहीं है, या जो injections है उसका मतलब कोई डॉक्टर की वो सिरिंज से नहीं है। तो देखते हैं कि हमें इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से, इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से Leakages and injections के बारे में क्या बता रखा है। लेकिन उससे पहले एक अच्छा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जो हमें समझ लेना चाहिए, जो कि है ये triple identity. देखो, there is always a triple identity in the circular flow of income in an economy. एक अर्थव्यवस्था में हमेशा जब भी Circular Flow of Income होता है तो ये एक triple identity पाई जाती है। ये जो तीन पैरेलल लाइंस है इनका मतलब यही है कि they are identical, three of them are identical with each other. मतलब प्रोडक्ट या वैल्यू ऑफ प्रोडक्शन जो है वो इनकम के बराबर है, जो कि फर्दर एक्सपेंडिचर के बराबर है। मतलब तीनों में समरूपता पाई जाती है। अब आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि नेशनल प्रोडक्ट का मतलब क्या होता है, फिर नेशनल इनकम का मतलब क्या होता है, फिर हम देखेंगे कि किस तरह से इन तीनों में एक आइडेंटिटी की बात कही जा रही है, ताकि हम धीरे-धीरे हमारे इस Leakages और injections वाले टॉपिक पर पहुंच सकें। देखो, नेशनल प्रोडक्ट का मतलब क्या होता है, जो कि मैंने अपनी इस triple identity में सबसे पहला कंसेप्ट लिखा है। It is the value of goods and services produced. Product है ना, प्रोडक्शन से रिलेटेड है ना, तो इसका मतलब क्या बन गया, ये एक इकोनॉमी में एक वर्ष के दौरान, इन अ गिवन ईयर, एक वर्ष के दौरान जितनी भी गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस होती हैं उनकी वैल्यू के बराबर होता है। तो नेशनल प्रोडक्ट क्या होता है ये आपको पता चल गया, ठीक है। अब हम बात करते हैं नेशनल इनकम, मतलब राष्ट्रीय उत्पाद तो पता चल गया क्या होता है। अब देखते हैं कि राष्ट्रीय आय क्या होती है। देखो, किसी भी प्रोडक्ट को बनाने के लिए हम डिफरेंट फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन का यूज करते हैं। अब हमने इतना पढ़ लिया है, हम डिफरेंट सर्कुलर फ्लोज पढ़कर आए हैं, तो हमें इतना कंसेप्ट अब पता चल गया कि प्रोडक्ट को बनाने के लिए डिफरेंट फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन का यूज किया जाता है। और एक प्रोड्यूसर जब फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन का यूज करता है तो बदले में वो उन्हें क्या करता होता है, वो उन्हें फैक्टर पेमेंट्स करता है। अब वो फैक्टर पेमेंट्स अगर हम दूसरी पार्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो वो फैक्टर इनकम बन गई ना, तो it is actually the factor income generated in an economy in a given year. तो जैसे नेशनल प्रोडक्ट का हमने मतलब कहा कि एक वर्ष के दौरान एक इकोनॉमी में उत्पादित की गई वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य को हम राष्ट्रीय उत्पाद कहते हैं। बिल्कुल उसी तरीके से ये जो नेशनल इनकम है वो क्या बन जाती है, वो है कि एक पर्टिकुलर गिवन ईयर के दौरान एक इकोनॉमी में जो टोटल फैक्टर इनकम जनरेट हुई है, प्रजनन हुआ है, आय का प्रजनन हुआ है, आय जनरेट हुई है, इनकम जनरेट हुई है, उसको हम नेशनल इनकम बोल देते हैं। अब इनमें आइडेंटिटी कैसे कही है, देखो बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट है इसका। जैसे मान लो कि ये जो पेन है ये एक प्रोडक्ट है जो कि एक इकोनॉमी में एक पर्टिकुलर गिवन ईयर में प्रोड्यूस किया गया है, ठीक है। तो मान लो ये वैल्यू ऑफ प्रोडक्ट जो है, मतलब इसकी जो कीमत है वो कितनी है, टेन रुपीज। अब ये जो वैल्यू ऑफ प्रोडक्ट बनकर तैयार हुई है, ये जो टेन रुपीज है, इसमें सात रुपए कॉस्ट है और तीन रुपए का मान लो प्रॉफिट मार्जिन है। ऐसा ही होता है ना कि एक फैक्ट्री या एक कंपनी जो भी प्रोडक्ट बनाती है उसका एक पर्टिकुलर कॉस्ट प्राइस होता है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन लगी हुई होती है उसमें, फिर वो उसमें अपना प्रॉफिट मार्जिन ऐड कर कर फिर वो एक सेल प्राइस या हम जिसे एमआरपी भी कह सकते हैं कि जिससे वो प्रोडक्ट मार्केट में बिकता है वो एमआरपी फिक्स किया जाता है, है ना। अब देखो बहुत ही ध्यान से, ये था वैल्यू ऑफ प्रोडक्ट और मैंने आपको क्या कहा है कि वैल्यू ऑफ प्रोडक्ट मतलब हमारा नेशनल प्रोडक्ट हमारी नेशनल इनकम के आइडेंटिकल है। triple identity में से अभी हम सिर्फ इन दोनों की आइडेंटिटी को स्टडी कर रहे हैं। तो जो ये कॉस्ट है सात रुपए वाली, ये बेसिकली क्या होती है, हम जितने भी प्रोडक्ट को बनाने के लिए फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन का यूज करते हैं ये वही वाली कॉस्ट है ना, मतलब जो हम फैक्टर पेमेंट्स कर रहे हैं अगर हम एक प्रोड्यूसर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचे तो, ठीक है। बिल्कुल इसी तरीके से देखो ये जो प्रॉफिट है वो क्या है, ये प्रॉफिट जो है वो एंटरप्रेन्योर वाला हिस्सा निकल रहा है ना, मतलब फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन में हमने क्या पढ़ा था, land, labour, capital and entrepreneur, यही पढ़ा था ना। तो देखो ये जो सात और तीन रुपए हैं, अगर हम इन्हें इस फॉर्म में कंबाइन कर कर देखें तो ये हमारी फैक्टर इनकम्स उभर कर आती हैं। और फैक्टर इनकम्स क्या है, फैक्टर इनकम ही तो है जो नेशनल इनकम बनती है जब हम उसे एक इकोनॉमी में एक पर्टिकुलर गिवन ईयर के अकॉर्डिंगली स्टडी करते हैं। तो बन गया ना दस रुपए दस रुपए के बराबर आ गया ना, तो दैट मीन्स नेशनल प्रोडक्ट और नेशनल इनकम में आइडेंटिटी पाई जाती है।
बिल्कुल इसी तरीके से देखो, अब जो यहाँ पर आपको तीसरी आइडेंटिटी कवर करने के लिए कहा गया है वो है एक्सपेंडिचर। अब एक्सपेंडिचर क्या है? देखो, बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट है कि जो प्रोडक्ट बनकर तैयार हुए हैं वो बिकेंगे, वो सेल होंगे, लोग कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कर कर उसे खरीद लेंगे। जो भी value of goods and services है उन्हें हम क्या करेंगे, कंज्यूम कर लेंगे। देखो, अगर आप ये कहोगे कि एक इंडिविजुअल की अगर सौ रुपए मान लो उसने फैक्टर इनकम की फॉर्म में सौ रुपया अर्न किया है तो वो सौ के सौ प्रोडक्ट्स खरीदने में थोड़ी ना लगा देगा, सभी थोड़ी ना ऐसे लगा देते हैं, कुछ लोग सेव भी तो करते हैं। लेकिन अब बहुत ही ध्यान से देखो, मैंने यहाँ पर वैल्यू ऑफ गुड्स के साथ साथ सर्विसेज भी लिखा है। अगर मैं सौ रुपए में से अस्सी रुपए खर्च कर रही हूं और बीस रुपए मैं सेव भी कर रही हूं, तो ज्यादातर लोग, एक रैशनल इंडिविजुअल कहाँ सेविंग करता है? वो सेविंग करता है बैंक में। और बैंक क्या है? बैंक एक सर्विस प्रोवाइडिंग एजेंसी है ना, जो हमें सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है कि आओ हमारे पास, हमारे आपके पैसे जमा करवा, करवाओ, हम आपको इंटरेस्ट देंगे। तो एक इंडिविजुअल या तो अपनी इनकम को खर्च करता है या कहीं ना कहीं सेव करता है। तो इन शॉर्ट वो सारे के सारी अपनी इनकम को यूज कर देता है, है ना, या जो प्रोडक्ट्स बनकर तैयार होते हैं वो प्रोडक्ट्स जो हैं वो सभी के सभी बिक जाते हैं, मतलब वो किस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं, वो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर का रूप ले लेते हैं। तो इसीलिए ये तीनों में हमेशा एक triple identity पाई जाती है, तीनों हमेशा एक दूसरे के बराबर होते हैं। लेकिन, लेकिन इसमें एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन होता रहता है इस आइडेंटिटी में। जैसे मान लो अगर प्रोडक्ट सौ है तो ये सौ, ये भी सौ, अगर प्रोडक्शन डेढ़ सौ हो गई तो ये भी डेढ़ सौ और ये भी डेढ़ सौ, तो ये कहा जाएगा एक्सपेंशन, जब बढ़ रहा है, स्तर बढ़ रहा है। लेकिन मान लो ये सिचुएशन आ जाती है तो it will be known as contraction, इसे हम कॉन्ट्रैक्शन का नाम देंगे। अब ये जो एक्सपेंशन और ये जो कॉन्ट्रैक्शन एक इकोनॉमी में होती है वो होती है due to injections and leakages. तो अब हम हमारे आज के बेसिक मुद्दे पर पहुंच गए हैं फाइनली कि injections क्या होता है और leakages क्या होता है। तो injections क्या होता है? देखो, जब भी एक डॉक्टर इंजेक्शन लगाता है मरीज को तो वो उसकी बॉडी में इंजेक्ट कर रहा है, कुछ भर रहा है, है ना। तो इसीलिए hindi में देखो मैंने दो वर्ड्स यूज किए हैं, समावेश मतलब शामिल करना या भरण, भर रहा है। तो these are those economic variables, ये वो वाले इकोनॉमिक वेरिएबल्स होते हैं which have a positive effect Which has a positive effect on the process of income generation. That is, they increase the process of production in an economy. आप सिंपल सी लैंग्वेज में आप ये याद रखो कि injections वो वाले इकोनॉमिक वेरिएबल्स होते हैं जिनकी वजह से ना Circular Flow of Model में इनकम की अवेलेबिलिटी बढ़ जाती है, मतलब इनकम लेवल बढ़ जाता है। तो अगर आप इन्वेस्टमेंट करो, अगर कंजम्पशन एक्सपेंडिचर ज्यादा हो, एक्सपोर्ट्स हो, तो इनकम आएगी ना, इनकम ऐड होगी ना, और ज्यादा पैसा और ज्यादा आ जाएगा ना हमारी इकोनॉमी में। तो इन सबको हम injections बोलते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से अगर हम leakages की बात करें, these are those economic variables which have a negative impact on the process of income generation. तो उसमें तो पॉजिटिव इफेक्ट था, है ना, उसमें तो भरा जा रहा था, लेकिन इसमें क्या हो रही है, इसमें वापसी हो रही है, इसमें कुछ कटौती काटी जा रही है। तो दैट मीन्स ये डिक्रीज कर रहे हैं प्रोसेस ऑफ प्रोडक्शन को। तो वो कौन कौन सी चीजें हैं, जैसे सेविंग्स हैं, जैसे इंपोर्ट्स हो गए, जैसे टैक्सेस हो गए, क्योंकि इनकी वजह से जो पैसा है ना वो इकोनॉमी में बीच में फ्लो नहीं कर पाता है, वो फ्लो से रुक जाता है, वापस खींच लिया जाता है। तो इसलिए इन्हें leakages के रूप में माना जाता है, जाना जाता है। तो आपने सिंपली दो बातें याद रखनी है कि जो injections हैं उनके केस में जो मनी है वो और ज्यादा इकोनॉमी में इन हो रहा है, आ रहा है, ठीक है। लेकिन जो leakages हैं इसमें क्या हो रहा है, इसमें जो मनी है वो आउट रह रहा है, मतलब अंदर नहीं आ रहा है, वो बाहर निकाला जा रहा है। तो अगर आपको ये कंसेप्ट्स याद रहेंगे तो injections and leakages की एग्जाम्पल्स भी याद रहेंगी। चलिए अब इसके इसी कंसेप्ट को एक डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन के थ्रू भी समझते हैं। देखो कुछ इस तरह से injections और leakages को डायग्रामेटिकली प्रेजेंट किया जा सकता है। जैसे फिर से सबसे सिंपल मैनर में एक टू सेक्टर मॉडल को कंसीडर किया गया है जिसमें फर्म्स हैं एक साइड पर और एक साइड पर हाउस होल्ड है। अब देखो जितना भी इन्वेस्टमेंट है या गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से कंजम्पशन एक्सपेंडिचर लगा लो, मैं यहाँ पर जी की बजाय आपको सीधा सी कहूंगी क्योंकि उसमें हम हाउस होल्ड सेक्टर का कंजम्पशन एक्सपेंडिचर भी कवर कर लेंगे और गवर्नमेंट का भी। वैसे ये सब चीजें जो ये आई आपको इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रखा है, यहाँ नीचे leakages में एस सेविंग्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रखा है, ये हम अब जो नेक्स्ट स्टार्ट करेंगे उसमें हम सब ये एब्रीवेशंस को डिटेल में समझेंगे। हम एग्रीगेट डिमांड से रिलेटेड जब सारे के सारे कंसेप्ट्स को समझेंगे। तो अभी फिलहाल के लिए देखो, जैसे एक पानी की टैंकी ऊपर से भरती है और जैसे जैसे हम उसे यूज करते चले जाते हैं तो वो नीचे वाले नल को खोलकर जब हम उसे यूज करते हैं, वॉल्व अगर खुला हुआ हो तो वहां से पानी यूज होता चला जाता है, पानी का लेवल कम होता चला जाता है। तो ऐसा ही यहाँ पर आपको बता रखा है कि injections के पॉइंट ऑफ व्यू से तो भरण हो रहा है, इनकम मनी और ज्यादा इकोनॉमी में भरा जा रहा है, लेकिन अगर हम leakages के पॉइंट ऑफ व्यू से समझें तो leakages जो हैं वो क्या कर रही हैं, वो उस फ्लो को कम कर रही हैं, वो उस Money Flow को बाहर खींच रही हैं। तो सेविंग्स, टैक्सेस और इंपोर्ट्स जो कि ऑलरेडी आपको बताए जा चुके हैं, these are the leakages. और यहां पर अगर बात की जाए तो इन्वेस्टमेंट है, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है और जो एक्सपोर्ट्स हैं, these are some of the examples of injections. तो मुझे उम्मीद है कि आज का जो हमारा ये सेशन रहा जिसमें हमने injections और leakages की डिस्कशन की, ये आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में जिसमें हम एक नए चैप्टर के साथ Macroeconomics के कंसेप्ट्स को और आगे बढ़ाएंगे। तो तब तक के लिए जुड़े रहिए चैनल के साथ। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए, शेयर कीजिए वीडियोस को, लाइक कीजिए वीडियोस को, do comments also. Thank you so much and have a nice day.